ये देखिए, ये आप जो देख रहे हैं, ये सभी गौरैया चिड़ियों के संरक्षण के लिए यहाँ पर, ये देखिए, यहाँ पर लगभग 1500 से 2000 तक यहाँ ये इनके आड़े लगे हुए हैं। और अभी चिड़ियों के, गौरैया चिड़ियों के ब्याने का मौसम है तो सभी में बच्चे हैं, जितने भी आपको दिखाई दे रहे हैं दूर तक ये सभी में देखिए, सभी में बच्ची हैं, चिड़ियाँ चहचहाट कर रही है और कितना आनंदमय तरीके से ये जो चिड़ियाँ हैं आनंद ले रही है। क्या बात है, बहुत ही अति सुंदर, बहुत ही प्यारा दृश्य आप देख रहे हैं। ये देखिए, आप देख रहे हैं दूर दूर चिड़ियाँ उड़ती हुई दिखाई दे रही है। जय गौ माता, जय गौ। यहाँ देखिए, ये साथ में अटैच गौशाला है और गौशाला के ठीक पीछे से आपको जो टावर दिखाई दे रहे हैं वो पक्षियों के लिए, कबूतरों के लिए दस हज़ार कबूतरों की व्यवस्था यहाँ पर की गई है। बहुत ही सुंदर, दूर तक जहाँ भी आपकी नज़र आती है आपको यहाँ पक्षियों के लिए जगह जगह पर बने हुए दिखाई देंगे। ये देखिए, इन गौरैया चिड़ियों को बचाने का जो है अभियान हम लोगों ने शुरू किया है पूरे गांव वालों में मिलके। ये इसलिए ज़रूरी है कि मानवता, इंसानियत के बैलेंस बनाना है तो इन गौरैया चिड़ियों को बचाना बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए हम लोगों ने मिलके एक छोटा सा प्रयास करने की कोशिश की है। ये देखिए, जगह जगह पर अभी इनके जो है सीज़न है, इनके अंडे देने का, वंश वृद्धि का समय है और सारे जितने दूर तक आपको दिखाई दे रहे हैं सब में आपको जो है, ये देखिए, सभी में आपको चिड़ियाँ दिखाई देंगी। क्या बात है, बहुत ही सुंदर। और आपको बताऊँ कि मानवता के बचाव के लिए गौरैया चिड़ियों का बचाव होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी जाकर के प्रकृति का बैलेंस बनेगा। और हिंदुस्तान में कई जगह तो ऐसी है जहाँ गौरैया चिड़िया बिल्कुल समाप्त होगी। दिल्ली में लगभग गौरैया चिड़िया समापन के कगार पे हैं। तो वहाँ पे जो गवर्नमेंट ने जो अच्छा काम किया उसके लिए हम बड़ाई करेंगे। वहाँ की गवर्नमेंट ने, दिल्ली गवर्नमेंट ने एक ऐसा निर्णय लिया कि गौरैया चिड़ियों को ख़त्म होते हुए देखते हुए उन्होंने इस पक्षी को राज्य पक्षी घोषित किया है, राज्य पक्षी, जिससे क्या है, इसके संरक्षण का, इसके बचाव का अभियान जो है अच्छी तरह शुरू किया जा सके। इसके लिए हम गवर्नमेंट को बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। खेतेश्वर वाटिका गौशाला, इसमें आप देख रहे हैं इस प्रकार का प्रयास किया जगह जगह पर। ये तो है केवल चिड़ियों, गौरैया चिड़ियों के लिए। उस साइड में हमने के स्टैंड भी लगा रखे हैं, गौरैयों के टावर भी बना रखे हैं। और उसके दूसरी साइड में हम लोगों ने जो है एक कबूतर पक्षी जो है, कबूतर और कमेडियों, उनके लिए हमने वो सामने लगभग पंद्रह टावर बनाए हैं। पंद्रह टावर में <clears throat> दस हज़ार कबूतर आराम से निवास कर सकते हैं। और यहाँ पे गौ माताएं भी वितरण कर रही है। बहुत बहुत धन्यवाद। मानवता के इस प्रयास को हम बार बार, हज़ार बार धन्यवाद देते हैं और आपसे भी विनती करते हैं, आप भी हमारे इस मिशन में आप साथ आइए और जो है इसमें सहयोगी बनिए और इन अनमोल पक्षियों के लिए कुछ न कुछ कीजिए। हमारा तो आपसे ये कहना है कि यदि आपको समय नहीं हो तो कम से कम एक मुट्ठी चुग्गा नित्य प्रति आप इन पक्षियों को डालें। समय नहीं है और एक पालसी में पानी, गर्मी का मौसम है, पालसी में पानी डाल के अपने घर की जो मुंडेर है उस पर जहाँ भी आपको जगह मिले कम से कम पंद्रह मिनट समय आप इनके लिए अवश्य निकालें। ये आपसे विनती है, अर्जी है कि देखिए ये पक्षी जो बोलकर नहीं कहेंगे, ये इंसान पे ही डिपेंड है और इंसान का फ़र्ज़ बनता है कि अपने काम, अपने परिवार के भरण पोषण के बाद इन पक्षियों का आप अवश्य ध्यान दें। ऐसा हम लोग आप लोगों से अर्जी भी करते हैं, विनती करते हैं। देखिए बहुत से लोग हैं जो इनकी सेवा कर रहे हैं और आपसे पूरे दिन के लिए नहीं कह रहे हैं, आप केवल 10-15 मिनट इन पक्षियों के लिए अवश्य निकालें। जो ये पक्षी आपके लिए कुछ पीछे नहीं रखेंगे। खेताराम जी बाप जी कृपा कृपा से, तुलसाराम जी महाराज और धनाराम जी महाराज की कृपा से आपको ये जो आप जो लगाएंगे, खर्चा करेंगे, दिन दूनी रात चौगुनी धन संपत्ति आपको निश्चित इन अनमोल पक्षियों के आशीर्वाद से आपको मिलेगी। इसलिए मेरी आपसे विनती है, ये अर्जी है, ये गुजारिश है कि आप भी इनकी तरफ ध्यान दें। ये अनमोल पक्षी हैं, किसके पास जाएंगे, कौन है इनके गार्जियन? हम ही इसके गार्जियन हैं, मानव जाति इसकी गार्जियन है। और मानव जाति का बैलेंस बनाने के लिए आपको बता दूं, जानकारी लें कि मानव जाति का बैलेंस बनाने के लिए प्रकृति के जो संरक्षण के ये जो गौरैया चिड़िए हैं और ये जीव जितने भी हैं बहुत ही प्रकृति के लिए आवश्यक हैं। इस बात पे आप गौर करें। बहुत बहुत धन्यवाद जिन लोगों ने ये अच्छा प्रयास किया है और ये प्रेरणा के पात्र हैं। और यहाँ की प्रेरणा से बहुत सी जगह पे इस प्रकार के ये जो है, ये देखिए ये आड़े जगह जगह पर लगाए गए हैं। लगभग राजस्थान में बहुत।